और राजधानी Delhi में एयर इंडेक्स क्वालिटी की अगर बात करें तो वो बेहद खतरनाक स्थिति में है, जहां प्रदूषण अपने चरम पर है। तो वहीं पर्यावरण मंत्री गोपाल राय का एक बयान जिसमें उन्होंने कहा कि तेरह हॉटस्पॉट पर 80 स्मोक गन लगाकर प्रदूषण पर नियंत्रण पाया जाएगा। और इसी बयान को लेकर स्थायी समिति के पूर्व उपाध्यक्ष एवं निगम पार्षद विजेंद्र यादव ने कड़ी आपत्ति दर्ज करवाई है और उन्होंने स्मोक गन के कार्य प्रणाली को लेकर कई अहम सवाल खड़े किए हैं। उनका मानना है कि प्रदूषण को नियंत्रण करने में स्मोक गन प्रभावी नहीं है, बल्कि ये एक सरकारी खजाने का गलत इस्तेमाल भी है। आइए सीधा लिए चलते हैं कि आखिर क्या कहना है विजेंद्र यादव का। इस वक्त मेरे साथ हैं विजेंद्र यादव, जो कि पूर्व स्थायी समिति के उपाध्यक्ष एवं पूर्व निगम पार्षद हैं और लगातार प्रदूषण को लेकर बात कर रहे हैं। आपको बता दें कि Delhi सरकार प्रदूषण से निपटने के लिए स्मोक गन का सहारा ले रही है, तो वहीं विजेंद्र यादव स्मोक गन पर सवाल खड़े कर रहे हैं। आखिर पूरा माजरा क्या है जानेंगे। सर, आखिर क्या आपत्ति है स्मोक गन की कार्यप्रणाली से और चर्चा का विषय बना हुआ प्रदूषण?
देखिए, प्रदूषण इस वक्त की नहीं बल्कि पूरे साल चर्चा का विषय बना रहता है। आप मुझे खुद बता दो, Delhi की जो आबो हवा कब सुरक्षित है? ये तो जब जान पर बन जाती है तब ये चर्चा शुरू होती है, वरना Delhi में हर वक्त दम घोटू जो एनवायरमेंट होता है, हफ्तों हफ्तों स्कूल बंद हो जाते हैं। इधर पर्यावरण मंत्री गोपाल राय जी कहते हैं कि जो तेरह हॉटस्पॉट हैं यहाँ के लिए कोऑर्डिनेशन कमेटी बना दी गई है और इन तेरह हॉटस्पॉट जगहों पर अस्सी स्मोक गन लगाए जाएंगे। मैं पूछता हूं कि इन अस्सी स्मोक गन लगाने का फायदा क्या है मंत्री जी? आप भी जानते हो कि स्मोक गन प्रदूषण का हवा हवाई इलाज है, जिसका फायदा कुछ नहीं है, जीरो बटा जीरो है। केवल सरकारी पैसों की जो बर्बादी है, इसके अलावा कुछ नहीं है। मैं ये बात ऐसे नहीं बोल रहा, यहाँ जो डीएमआरसी के जो स्टाफ क्वार्टर हैं मुंडका में, वो आवासीय फ्लैट हैं और इसमें इमारतें आठ दस मंजिल की बनी हुई हैं, उसमें दो स्मोक गन लगी हैं।
मुंडका में,
और आपको हैरानी होगी कि वहां इन जो स्मोक गन का रत्ती भर भी फायदा नहीं है। कितना प्रदूषण कम हुआ, इन स्मोक गन का क्या असर है, इन सभी बातों की कोई आधिकारिक रिपोर्ट नहीं है। बस अंधेर नगरी चौपट राजा, टके शेर भाजी टके शेर खाजा।
ये जो स्मोक गन के फायदे कम और नुकसान ज्यादा है। सबसे पहला और बड़ा नुकसान तो मैं इसका ये बता दूं कि शोर जो है, जो लाउड जो इतनी तेजी से वहां पर आता है, पूछो मत। साउंड पोल्यूशन की सारी हदें पार हो रखी हैं और आप ज-, अंदाजा इस बात से लगा सकते हो कि वहां जो उनकी छत के नीचे जो रहने वाले लोग हैं, उनको अगर कोई ये हाल उनका अंदाजा लगाया के बता सकते हैं कि वो डीफ हो जाएंगे, बहरे हो जाएंगे। इस तरीके की उनकी तेज मतलब प्रदूषण वहां पर है स्मोक गन के आवाजों से। दूसरा, मान लो स्मोक गन की छत से 100 लीटर पानी गिराया गया तो वो नीचे कितना पहुंचा, एक ही जगह बार बार पानी गिरे जा रहे हो, भाप बनकर उड़ जाता है। माइग्रेन जो उसका जीरो पचास है, दस हजार का पचास कितने नीचे तक आते तो उड़ जाता है। इसकी भी कोई आधिकारिक रिपोर्ट नहीं है। और जो बस सरकारी खजाने में से पैसा फूके जाओ, इन सब बातों से यह साफ होता है कि जो कोर्ट की फटकार से बचने के लिए दिल्ली सरकार के मंत्री कुछ भी अनाप शनाप बयान देते रहते हैं, भले ही उसके परिणाम आए या न आए। दिल्ली के कनॉट प्लेस में जो स्मोक टावर जो बंद पड़ा है, उसका बड़े गाजे बाजे से ढोल पीटा जा रहा था। सफेद हाथी जो स्मोक टावर की जो मेंटेनेंस है उस पर पैसे दबाकर लूटे गए, फूके गए। ये इसका नतीजा है कि आज वो बंद पड़ा है। और मैं तो कहता हूं कि दिल्ली सरकार के मंत्री जी मेंटेनेंस और खर्च को लेकर कोई ऑफिशियल बयान दे रहे, दे दो आप। ये अंदर की बात है कि इससे जुड़े हुए सभी अधिकारियों ने कहा है कि स्मोक टावर किसी काम के नहीं है, लेकिन न जाने क्यों मंत्री जी अड़े रहे और इन स्मोक टावर को कम करने की बजाय बढ़ाने के लिए कार्य कर रहे हैं। इनका महिमा मंडन गाय, गायन कर रहे हैं। अधिकारी डिग्री जो होल्डर हैं वो कोई जानकारी नहीं रख रहे, मंत्री जी ज्यादा जानी साइंटिस्ट बने बैठे हैं। ये विश्वास जो सरकारी धन है उसको फूकने में इनको बड़ा मजा आ रहा है, ये समझ से बाहर की बात है। कोई घालमेल है क्या?
सर, आपने कई कड़े प्रहार कर दिए स्मोक गन पर, सरकार तो कह रही है इसके बहुत फायदे हैं, आप कह रहे हैं नुकसान है, तो ये दोनों बातें तो सच नहीं हो सकती, कोई एक इसमें से सच है।
देखिए, इसके ऊपर मैंने बहुत रिसर्च की है, हमारी टीम ने बहुत रिसर्च की है और जमीनी आंकड़े जुटाए हैं। मैं हवा हवाई बातों पे विश्वास नहीं करता और मैंने, हमारी टीम ने मिलकर मुंडका डीएमआरसी का उदाहरण दिया है आपको, वो सब डाटा हमारे पास रिकॉर्ड के रूप में है। अब आपको बाकी और जगह पर भी जहां जहां स्मोक गन लगी है वहां के हालात बता दूं कि पहला तो मधुबन चौक पर जो डीडीए का, हाँ, उस कार्यालय है, उसके ऊपर सबसे ऊपर स्मोक गन लगी हुई है, और जो हमारा सिविक सेंटर है उसकी छत पे भी स्मोक गन लगी है।
डीडी ऑफिस जी,
इन सभी जगह पर जो स्मोक गन का जीरो परसेंट फायदा है, जीरो। जे मंत्री जी गोपाल राय जी का बयान देखिए कितना गजब है कि जितने भी हॉट स्पॉट है उन जगहों पर मॉनिटरिंग ड्रोन चलाएंगे। अरे कितनी बचकानी बातें कर रहे हो आप, पूरी तरह से फेलियर रहे हो। और मंत्री जी को अब लगता है कोई इन्हें ड्रोन वाला मिल गया और इन्होंने सोचा होगा चलो ड्रोन वाले भैया तू भी बहती गंगा में हाथ धो ले, तो कोई इनसे पूछे कि ड्रोन कैसे होगा क्या। अरे भाई गजब का जो तमाशा इन्होंने खड़ा कर रखा है कि पोल्यूशन से ये ड्रोन से देखेंगे कि इनको सबको जमीन से साफ साफ दिखाई दे रहा है, लेकिन उनको ये आसमान से देखेंगे, क्योंकि अगर आसमान से नहीं देखेंगे तो ड्रोन का खर्चा जो है ना वो इनकी लिस्ट में शामिल कैसे होगा। इसलिए इनकी योजनाओं पर हमें शक और डाउट है। जैसे ये ड्रोन का नया खर्चा लेकर आए हैं, इसलिए इनकी जो योजनाएं हैं उन पर शक होता है। जैसे ये ड्रोन का जो नया खर्चा लेकर आए हैं, फालतू में ही अस्सी स्मोक गन लगाए जा रहे हैं। ये यकीन नहीं करेंगे आप, एक राष्ट्रीय अखबार के जो खबर है उसके मुताबिक पॉल्यूशन के असर से इंसान के दस से बारह साल कम हो रहे हैं, जल्दी उसको जीवन खत्म, लीला समाप्त हो रही है उसकी। ये Delhi सरकार से शायद जो इनकी राजनीति करने के तरीके हैं और ये जो अधिकारियों की या इनकी कोई मिली भगत का सिस्टम है, उससे मुझे लगता है कि एयर पोल्यूशन चार सौ पार होने को जा रहा है और ये जिन चीजों से कोई फायदा नहीं है और ये उन चीजों पर पैसा बर्बाद करने लग रहे हैं, तो शक तो अपने आप ही होता है, लाजमी है शक कि ये कर क्या रहे हैं।
आप कह रहे हैं खाली ड्रोन खर्चा बढ़ाएगा, प्रदूषण तो कंट्रोल करेगा नहीं क्योंकि मॉनिटरिंग करेगा।
मॉनिटरिंग करने का ही कार्य है, वो आसमान में जब उड़ेंगे तो वो सिर्फ मॉनिटरिंग के लिए रखे गए हैं इन्होंने। वो प्रदूषण कहाँ घटा रहे हैं? प्रदूषण घटाने की बजाय ये Delhi सरकार को मॉनिटरिंग करके काम मिल जाएगा कि फिर ये स्मोक गन अस्सी लगाएंगे और उसमें फिर होना जाना प्रदूषण घटना है जीरो। पानी ऊपर से गिरता है, सौ मीटर की ऊंचाई से गिर रहा है और नीचे आने में वो भाप के रूप में उड़ रहा है। जब एक चीज को हमारे मिनट्स के अंदर नोट है, एग्रीमेंट में नोट है कि भाई 25 मीटर हाइट तक पानी जाए तब स्मोक गन का फर्क पड़ता है, लेकिन वो कार्य करते ही नहीं है। इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं अगर वो तेज आवाज कर रही है तो काम हो रहा है और कम आवाज कर रही है तो वो रुपए में से दसवां हिस्सा काम हो रहा है और नौ हिस्से के पैसे एक्स्ट्रा ले रहे हैं स्मोक गन के मालिक।
सर, आपने स्मोक गन की जो 25 मीटर की बात कही है, दर्शकों को थोड़ा विस्तार से समझाएं और वो समझ सकें इस चीज को कि आखिर ये माजरा क्या है।
देखिए, जो हाई पावर कमेटी के मिनट्स हैं उसमें साफ दर्ज है कि जो स्मोक गन की जो स्पेसिफिकेशन है वो 25 मीटर तक पानी फेंकने की होनी चाहिए, फेंकना चाहिए। और जब वह 25 मीटर तक पानी फेंकेगी तो शोर इतना ज्यादा करेगी कि वो आपसे संभलेगा नहीं शोर, लोग बहरे हो जाएंगे, डीप हो जाएंगे। और अगर मशीन शोर नहीं कर रही है तो वो बिलो पे स्पेसिफिकेशन काम कर रही है। सिर्फ बिलो को जो स्पेसिफिकेशन का अर्थ है उसे पेड किया जा रहा है दस रुपए, काम कर रही है वो दो रुपए। और अब आप खुद समझ लो, और साउंड पोल्यूशन भी, ये एयर पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए जो साउंड पोल्यूशन को बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं। अगर मशीन दस की जगह छह घंटे भी चल रही है तो छह घंटे के अंदर भी इंसान बहरा हो जाएगा, डीफ हो जाएगा, कानों से सुनना बंद हो जाएगा। और जो लोग उसमें रह रहे हैं उनसे उनकी व्यथा पूछो कि वो कैसे उनको जीवन गुजर बसर कर रहे हैं। आप ये बताइए कि स्मोक गन की जो कार्य प्रणाली कितनी सही है। सच तो ये है कि मंत्री जी की मनमर्जी चल रही है और ये Delhi की जो जनता है निर्दोष, ये पिस रही है इनके चक्कर में।
सर, बिल्कुल लास्ट में एक छोटा सा रिएक्शन चाहेंगे चलते चलते कि स्मोक गन को लेकर आपका क्या मानना है कि इसका उपाय क्या है, इसको बंद कर दें या इसको फिर जो काम कर रही है इसको रोकें, क्या करें?
मैं तो कहूंगा कि स्मोक गन के ये सफेद हाथी के रूप में कार्य कर रहे हैं, इन पे मेंटेनेंस पे खर्च होंगे, इसको बिल्कुल बंद कर देना चाहिए। अगर ये ऐसा नहीं करेंगे तो इनकी घालमेल है, इसका मतलब ये उसमें से माल कमाने की प्रक्रिया ज्यादा कर रहे हैं, प्रदूषण घटाने का कार्य उसमें से स्मोक गन। जब साइंटिस्टों ने कह दिया, जब बड़े-बड़े अधिकारियों ने कह दिया, रिसर्च ने कह दिया और जो हाई पावर कमेटी है उसने कह दिया कि स्मोक गन का फायदा नहीं है और ये बेकार है, जीरो है, इसका कार्य कोई नहीं है, ये कैंसिल है, इसको फिर भी लगा कर रखे हुए हैं। इसका मतलब क्या समझ सकते हैं आप?
चलिए, साफ तौर पर सीधे स्मोक गन को लेकर जो बातें रखी वो Delhi सरकार पर सवाल खड़े करती है कि आखिर उनकी कार्य प्रणाली में जो स्मोक गन है उसको।